आज है 21 अगस्त 2021 एक नई दिन के करेंटरफर्स की सुरुवात करेंगी तो चले सुरुवात करते हैं पहले क्यूशन के साथ भारत की तरफ से किसने पांचवी ब्रिक्स उध्योग मंत्रियों की बैठक की अध्यक्सता की है इसका सही अंसर होगा ओप्शन नमबर C प्यूस गोयल जी के द्वारे आपर भारत की तरफ से यहां पर पांचवी जो ब्रिक्स मंत्रियों की जो उध्योग मंत्रियों की जो यहां पर बैठक है उसके अध्यक्सता की गई है प्रिक्स उद्योग मंतियों के बैटक के समोय के तोर पर एक साथ काम करने और एक दूसरे की सक्तियों के पूरक बनने सर्वतम पर्चलन साजा करने और यहाँ पर जो करमचारी हैं कर यहाँ पर कामचारियों से सीखने और 2030 तक सतत विकास यनकी सस्टेनेंबल डवलपमेंट की प्राप्ती के लिए सकरात्मक और रचनात्मक तरीके से आगे बढ़ने की परतिबतिता के साथ संपन हुई है ब्रिक्स जिसके स्थापना 2006 में हुई थी और ब्रिक्स सम्मिट हुआ था सबसे पहले 2009 में मुख्याला है संगई चाइना के अंदर अगला कुशन है फुटबोल के सूपर स्टार खिलाडी लियोनेल मैसी ने ब्रासिलोना फुटबोल कलब को छोड़कर कौन सा फुटबोल कलब यहां पर शामिल हो गया है तो यह है पैरिस सेंट जर्मन ठीक है तो ऑप्शन नमर सी आपका करेक्ट है लियोनेस मैसी जो है बिसिकली अर्जेंटीना कंट्री से आप लोगों को देखने हैं मलता है और 21 साल के बाद बार्सिलोना ने यहां पर इन्होंने यहां पर शुरू कर दिया है जहां बार्सिलोना जो यहां पर लियोनस मैसी है इन्होंने 21 साल के बाद बार्सिलोना जहां उन्होंने शुरू किया था उसको छोड़ कर पैरिस सेंट जर्मन में है आपर यहां पर उनमें वो स्यामिल हो गए है फीफा, फेडरेशन ओफ इंटरनेशनल डे फुटबोल अस्योशेशन जिसकी स्थापना 21 महीं 1904 के अंदर हुई थी इसका मुख्यला जुरिक सुजेलेंड में है और इसके अध्यक्स हैं जियानी इंफेंटीनो अगला क्यूशन है विषव मानापतावादी दिवस यनि की वर्ल्ड हिमिनिटेरियन डे 2021 सीथ का मनाय गया तो ये मनाय गया है 19 अगस्त को गिखो विषव मानातावादी दिवस हर साल 19 अगस्त को मानविय करम योक यहां पर जो करमियों और उन सर्मिकों को सरदांजली देने के लिए मनाया जाता है जिन्होंने यहां पर मानविये सेवा करते हुए अपनी जान यहां पर गवाई है या फिर जान जोक्षी में डाली है दोजार एकिस में बारवा जो विस्वि मानवतवादी जो दिवस है यह मनाया गया इसकी थीम है the human race तो वहां तक आप इसको पहुचाने में हमारी हेल्प जरूर कीजेगा विस्व एथलेटिक्स अंडर 20 चेंपिंशिप किस देश में आईजित की गई इसका राइट एंसर होगा Kenya के अंडर इसका आईजित किया गया है यह आपका यहाँ पर करेक्ट होगा विस्व एथलेटिक अंडर 20 चेंपिंशिप 18-22 अगस्त केनिया के राज़दानी नौरोबी में यहाँ पर आईजित किया है केनिया जिसके राज़दानी है नौरोबी करंसी है केनिया सिलिंग और राश्बती है यहाँ पर उहरू केनियात अगला क्यूशन है, किस अभिनेतरी को जियो मामी फिल्म महसव का अध्यन जो अध्यक्स है वो यहांपर निुप किया गया है यह किया गया है प्रिंका चोपड़ा को तो दिपिका पादगोर्ण के पत से इनको हटा कर और चार महिनी के पाद अभिनेत्री प्रिंका चोपड़ा को जोन्स को जीओ जो है यहाँ पर जीओ मामी फिल्म जो है इसके अध्यक्स के रूप में घोशित किया गया है अगला क्विशन है भारती सेना ने 400 किलो मिटर जजबा ए तिरंगा रिले मेराथन का आईजन कहाँ पर किया गया है तो यह किया गया है जम्मु एण कश्मीर में भी आपका करेक्ट है तिको जम्मा इन कश्मीर में सेना के 400 किलोमेटर जज़बा ये तिरंगा नाम से रेली मेरा थन कायजन किया गया है नियंतर्म रेखायन की यहाँ पर लाइन ओफ कंट्रोल एलोसी पर भारती तिरंगे को ले जाकर 300 से अधिक सेनिकों ने भाग लिया और इस दोड ने सेनिकों में आपर भाईचारे की भावना को यहाँ आपर जगाया जम्मा इन कश्मीर 378 के बाद एक यूटी की रूप में जो की 6 तरफल की दर्ष्टी से 2nd largest यूटी है जम्मा इन कश्मीर के जो राज़दा नहीं है यह है जम्मू और सितकालीन है ग्रिष्मकालीन है स्रीनगर रज्येपाल है यहाँ पर मनोज सिना आप लोगों को देखने को मिलते हैं everyone इसके अलाबा जम्मेट कश्मीर के जो न्यादीस है या पर न्याले के जो मुख्य न्यादीस है यह है पंकज मिध्थल अग्रा क्विशन है UNWGIC जो सिखर समय लाइन दोज़ार बाइस का आजन कौन सा देश करेगा तो इसका राइट एंसर है D आपका करेक्ट है भारत 22 में हैद्राबाद तिलांगना के इंदरिस का आजन क्या गया पहला सिकर समयलन 2018 में क्या गया इस बार किसकी थीम थी अग्रा क्विशन है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब राष्टे रक्षा अकादमी जो है यहाँ पर इसकी परिक्षा में महिला उमिद्वार भी शामिल हो सकेंगी तो बताईए एंडिये का मुख्यल है कहां परिस्तिता है यहाँ पर खडग वासला में जो की महरास्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा नेशनल डिफेंस अकैडमी इसकी स्थापना 7 दिसंबर 1904 को इती इसका मुख्यला है खडग वासला में महरास्ट में और यहाँ पर कमांडेंड जो यहाँ पर लेफटनेंड जर्णल है असीत मिनिस्ट्री जो है यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे अगला क्यूशन है केल के एडवेंचर टूरिज्म के ब्रेंड में जर्ए कोन बने है राइट एंस और पी आर स्रीजेश यह आपका करेक्ट है तो आप लोग सभी जानते हैं यहाँ पर इनको ओलम्पिक पी आर जो ओलम्पियन है यहाँ पर पी आर स्रीजेश इनको केल के टूरिज्म के ब्रेंड बैस्टर के तोर पर नियुक्त किया गया है ठीक है अगला क्यूशन देखें यहाँ पर एंटी टेर्रिस्ट स्क्वार्ड यानकी एटीएस इसके प्रचिक्शन केंदर किस राजी में स्थापित किये जाएंगे राइट एंसर होगा ओप्शन नमब करेक्ट है याँ पर बी उत्तर प्रदेश के इंदर इसके जो प्रचिक्शन केंदर है वो यहाँ पर ओपन किये जाएंगे एवरिवन देखो ATS आतंगवाद निरोधी जो दस्ते हैं आपर स्क्वाड है वो आप लोगों को देखने को लेगा उत्तर प्रदेश सरकार के सहारनपूर के वेदबंद में आतंगवादी निरोधी दस्ते जो हैं इनको कमांडो के रूप में आपर प्रचिक्शन के इंदर स्थापि किया जाएगा तो अगर आपको यह वीडियो चलगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जोग कीजिएगा थैंक यू अवरिवान बाई गैस टेक क्यार